अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो चलिए आज की हमारी वीडियो शुरूर करते हैं अबर फर्स्क्राइब रंगानाथन हैड एससेशन विद फॉलॉइंग इंटरनेशन ओर्गनाज़ेशन एफ इसको युनेस्को वीपो तुसका राइट अंसर क्या होगा है है एट अंसर इस बी देखिए रंगानाथन का संबंध इन चार और्गनाज़ेशन में से सिरफ दो और युनेसको हैं और डॉक्टर एससा रंगानाथन का फूल नेम क्या था सियाली राममृता रंगानाथन देखिए मैंने यहां पे जो मैल्विल डैवी है एची बिस है डॉट बीस है इन सभी के फूल नेम या शो कर दिये हैं उनकी डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ भी यहां पे शो कर दिये हैं एक्जाम में कई बार पुछे जाते हैं तो एक्जाम पॉइंट विससे काफी इंपोर्टेंट है आपको इनके फूल नेम डेट ऑफ डेट याद होनी चाहिए और नेक्ट शूशन इस विच्वन अमंग अफ द फॉलोविंग इस नोट एन एलिमेंट ऑफ दा मार्केटिंग मिक्स तो इसका राइट अनसर क्या होगा और कई बार एक्जाम्स में 4P की जगह पे 4C भी पूछा जाता है तो प्रोड़क्ट किसके लिए उस होता है कस्टमर नीड एंड वांट्स प्राइज कोस्ट तो दा कस्टमर प्लेस क्न्मिनियंस एंड प्रमोशन कम्यूकेशन तो आपको 4P और 4C के फंक्शन्स दोनों के या iid Assessment D iizadaइशर इड इंस्टेंडब्स नेम आड है और जो यह स्टेंड़ है यह किसके लिए यूज होता है कौन इसको यूज करता है पफेलेसर करते हैं है लाइवरेाज ves plant के लिए के लिसकेने जाता है और मैं टोटनल कितने का मिशलिंट होते हैं और उसका इक्जांपल भ feeling very important question तो इसका right answer क्या होगा right answer is D word by word देखिए जो यह arrangement है word by word इसको ही कहा जाता है nothing before something और यहां पर मैंने इसके example भी show कर दिये हैं कि इसको लिखा कैसे जाता है for example New York और Newark इसको इस तरीके से लिखा जाता है और नेक्पोशन initiative तो इसका right answer क्या होगा right answer is C UNESCO and IFLA our next question is according to AACR2 revised edition the cataloger has to make an added entry under the title proper of every item entered under a corporate heading a personal heading a parallel title and a uniform title तो इसका right code क्या होगा कि आपकोड़ीज सी फर्स सेकंड एंड फोर्थ देखिए यहां पर जो parallel title है यह एक्जामस में काफी बार पूछा जाता है तो यह पर जाता है जब आपके मैंने कुछ other title information भी शो की हैं for example सब टाइटल किसको बोलते हैं alternative टाइटल किसको बोलते हैं पार टाइटल तो आप further study के लिए आप इस paragraph को इस तो इसका राइट एंसर क्या होगा इस एस एस सरदार वल्लब भाई पतेल देखिए 31 अक्टूबर 2016 को प्राइमनिस्टर ओफ इंडिया श्री नरेंदर मोधी जी ने डिजिटल एग्जीबीशन का जो वैब पोर्टल है उसको लोंच किया था और उसका नाम क्या था सरदार पटेल डोट एन वी एलाई डोट इन और इस पोर्टल को किस ने डिजाइन किया था जैड़ वाई एक्स वेर टेकनलोजी इन पार्टनर्शी विद आयाइटी बोंबे और जो यह नैशनल वर्चो लाइब्रेरी ओफ इंडिया है एक इसका इनिशेटि इस curry यहासरी सीवर और या अरेइज्ट फोलोव्इंग इन ख्र creeping onट ओडर वाइर इंपोाट्रंट्ट के सथी क्या होगा ह offers sabaid सिस rescue jail wet Two information act है यह दो फच्वांच में आया information technology Act इंडिया का जीए वह 20 Sul में आया इंदियन İş if 57 में और डिजिटल मनेनियम कोपिराइट एक्ट यूससे का 1998 में इंटर्ड्यूज हुआ था और नेक्ट प्रेशन इस इन इंडिया शोद गंगोत्री इस डेवलप्ट फॉर वेर इंपोर्टेंट क्वेश्चिन तो इसका राइट एंसर क्या होगा और एंसर इस C Online Repository Approved Synopses for PhD Work देखिए आपको कंफ्यूज नहीं होना है जो शोद गंगोत्री है वो Online Repository of Approved Synopses है प्यसडी वर्क के लिए और जो शोद गंगा है वो Digital Repository of Indian Electronic Thesis and dissertation है या बोल सकते हैं Online Repository of PhD Thesis है तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है शोद गंगा जो है वो फुल फ्लेज रिपोजिटरी है प्यसडी थिसीज की और जो शोद गंगोत्री है वो Approved Synopses की Repository है प्यस्डी वर्क की अबर नेक्क क्या होगा तो इसके राइट अंसर क्या होगा राइट अंसर इस बी मिचेल गोर्मेन थेंक यू अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जुरूर कीजेगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जुरूर कीजेगा अगैν थेंक यू सो मखो